नमस्कार दोस्तों, आप सभी को सुनीता सिंह की तरफ से गणेश महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, चारों तरफ गणेश महोत्सव का शोरगुल है और सभी बड़े ही हर्षोल्लास के साथ इसे त्यौहार को मना रहे हैं। तो दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ एक बड़े ही शानदार modak की रेसिपी। इसे बनाने में मैंने किसी भी आर्टिफिशियल फूड कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। इसे अपने किचन में जो भी साग सब्जियाँ होती हैं उन्हीं से मैंने इसमें कलर बनाया है। तो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। तो आइए दोस्तों, बनाते हैं बड़े ही कलरफुल modak, जो कि फलाहारी modak है। इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। दोस्तों, इन खूबसूरत modak बनाने के लिए मैंने एक बड़ा ही सीक्रेट सामग्री का इस्तेमाल किया है, जिससे हमारे ये modak बड़े ही फ्लेवरफुल बने हैं। तो आप पूरी रेसिपी देखिएगा, तब आपको पता चलेगा मैंने किस सीक्रेट सामग्री का इस्तेमाल किया है। इसे बनाने के लिए दोस्तों, ये मैंने एक कटोरी डेसिकेटेड नारियल लिया है, इसे पीस लिया है। साथ में आधा कटोरी चीनी को भी पीस कर लिया है। ये चौथाई कटोरी काजू थे, इनको भी मैंने पीस लिया है। और दोस्तों, ये चौथाई कटोरी मैंने मिल्क पाउडर लिया है। साथ में ये चार छोटी इलायची, इनके छिलके उतार कर इन्हें क्रश कर लिया है। फ्रेश इलायची का इस्तेमाल करें, अच्छा अरोमा आता है। और दोस्तों, ये हमने घर में ही फूड कलर बनाया है। और इसे मैंने कैसे बनाया है दोस्तों, इसके लिए ये मैंने चुकंदर साफ धो करके ले लिए। इसे अब मैं अच्छी तरह से छील लूँगी। पहले पिछला पोर्शन निकाल लेती हूँ और इसे छील लिया है। छीलने के बाद दोस्तों, इसे मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। इसके बाद मैंने छलनी ली है और उस पर इस तरीके से ग्रेट किया हुआ चुकंदर रखकर चम्मच से दबा दबा करके मैंने इसके रस को अलग कर लिया है। तो ये हमें नेचुरल कलर मिल गया है। और जो ये कसा हुआ हमारा चुकंदर बचा है, इसकी सब्ज़ी बनाऊंगी। इसकी रेसिपी मैं आपको जल्दी ही दूंगी। ये एक कटोरी दूध लिया है, घर में कोई भी दूध हो वो ले लीजिएगा, मैंने मलाई के साथ लिया है। अब एक चम्मच घी कढ़ाई में डाल दूंगी। गैस की फ्लेम धीमी है। घी जैसे मेल्ट हो जाएगा काजू डाल दूंगी पिसा हुआ, साथ में डेसिकेटेड नारियल डाल दूंगी और इसे धीमे फ्लेम पर लगातार चलाते हुए कुछ मिनट के लिए भून लूँगी। देखिए, इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। कलर हमें चेंज नहीं करना है, ये भुन चुका है। अब भूनने के बाद अब मैं इसमें जो दूध लिया था एक कटोरी, उसे डाल दूँगी और गैस की फ्लेम हमें धीमे ही रखनी है और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। देखिए, दूध डालते के साथ ही ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। अब जो हमने मिल्क पाउडर लिया था उसे डाल देंगे और धीमे फ्लेम पर इसे हल्का सा मिला लेंगे। अब इसके बाद दोस्तों, जो मैंने चीनी ली थी उसे डालेंगे, लेकिन चीनी हमें एक साथ नहीं डालनी है। आधा चीनी पिसी हुई जो ली थी उसे अभी डाल दूंगी और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। और जब ये अच्छी तरह से मिल जाएगा तो बाकी बची हुई चीनी मैंने इसमें डाल दी है और इसे लगातार चलाते हुए थोड़ा इसे गाढ़ा कर लूँगी। लगभग एक दो मिनट बाद ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम जो हमारा सीक्रेट सामग्री थी वो था रूह अफ़ज़ा। तो दोस्तों ये दो चम्मच मैंने रूह अफ़ज़ा डाल दिया। रूह अफ़ज़ा से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इसमें। अब इसे मैंने अच्छी तरह से मिला लिया, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब जो हमने चुकंदर के रस बनाया है उसमें मैं ये दो चम्मच रस पहले डालूँगी, क्योंकि आप डिसाइड कीजिए आपको कितना कलर डार्क और लाइट रखना है। तो मैंने चुकंदर का रस डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लिया। गैस की फ्लेम मैंने धीमी ही रखी है। तो देखिए बड़ा सुंदर कलर आ रहा है, लेकिन बच्चे कह रहे हैं और डार्क कलर चाहिए। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने टोटल इसमें चार चम्मच जो है चुकंदर का रस डाल दिया है। तो मैंने लगभग चार चम्मच ही बनाया था, वो सारा रस मैं इसमें डाल चुकी हूँ। और धीमी फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी और तब तक इसे हमें चलाना है जब तक ये जमने की कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। और देखिए कितना सुंदर कलर आया है हमारा इसका, आप देख सकते हैं इसने कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। ये हमारी modak जमने की परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, लेकिन मैंने थोड़ा सा सामग्री प्लेट में लेकर ठंडा कर लिया था। अब देखिए इसकी बॉल आसानी से बन रही है, ये चिपक भी नहीं रहा है। तो हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और हम अपनी सामग्री को एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसे ठंडा कर लेंगे ताकि हम आसानी से modak बना करके तैयार कर सकें। तो देखिए दोस्तों हमारा modak बनाने का जो सामग्री है ठंडा हो गया, हम आराम से इसको टच कर पा रहे हैं। ये मैंने मोल्ड लिया है, ये मार्केट में इजीली मिल जाता है। इस मोल्ड को अब मैं घी से ग्रीस कर लूँगी ताकि modak बनाते समय इसमें चिपके नहीं। देखिए दोस्तों इसको मैंने ग्रीस कर लिया है। हमारे modak और सुंदर लगे उसके लिए ये मैं कुछ पिस्ता की कतरन ली है, उसे इसमें इस तरीके से रख दूँगी। और पिस्ता की कतरन रखने के बाद जो हमने ये डो बनाया था इसमें से हम चिकने हाथ करके थोड़ा-थोड़ा डो लेंगे और अपने मोल्ड में इस तरीके से रख करके इसे हल्का हल्का सा दबा देंगे। दूसरी तरफ भी इसी तरीके से मैं इस सामग्री को रख दूंगी और दबा दूंगी। और अब इस मोल्ड को बंद करूंगी, दबा कर बंद करें दोस्तों। और जो ये एक्सेस डो निकला है इसे हम अलग कर देंगे, पीछे से हटा करके इसको अच्छे से दबा देंगे। आइए मैं खोल करके दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों हमारा कितना सुंदर गुलाबी modak बन करके तैयार हुआ है। और दोस्तों जो हमने इसमें rooh afza डाला ना उसकी बहुत खुशबू आ रही है। अब इसे मैं प्लेट में रख लूँगी। आइए दोस्तों मैं एक और modak आपको बना करके दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों हमने कितने सुंदर modak बना लिए हैं। अब modak को हम दूसरे तरीके से भी आपको बना करके दिखाती हूँ। अब हम मोल्ड को चिकना करके इसे बंद कर लेंगे और इसमें कुछ पिस्ता की कतरन डाल देंगे। अब डो को इस तरीके से शेप दीजिए और इसमें डाल करके दबा करके भर दीजिएगा और पीछे से अच्छे से इसे दबा दीजिएगा। आइए खोल के दिखाती हूँ। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से भी कितना सुंदर हमारा modak बन करके तैयार हुआ है। तो इस तरीके से सभी modak बना लिए। अब इसको modak को मैंने ये चांदी का वर्क लिया है, इससे सजा दूंगी ताकि modak हमारे बिल्कुल बाज़ार जैसे लगें। अब आप देख सकते हैं हमारे rooh afza flavour में कितने स्वादिष्ट और कितने सुंदर modak बन करके तैयार हुए हैं। दोस्तों, इन modak को आप फास्ट कर रहे हैं, व्रत कर रहे हैं, उसमें भी अच्छे से बना करके खा सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों, हमारे गुलाबी modak बन करके तैयार हैं। दोस्तों, मैंने और भी बहुत तरीके के modak बनाए हैं, जैसे kaju modak, kesar Mawa Modak, Mawa Modak, gulkand modak और जो पारंपरिक राइस और जैगरी के modak बनते हैं वो भी मैंने बनाए हैं। उसके अलावा मैंने रागी के चटपटे modak, ओट्स के चटपटे modak और दाल चावल के चटपटे modak भी बनाए हैं। तो आप दोस्तों मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं और बना सकते हैं और बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में आपको मेरी रेसिपी सारी कैसी लगी हैं। तो दोस्तों, यदि आपके घर में गणेश पूजा है या आपके फ्रेंड सर्किल में गणेश पूजा है तो आप इन modak को बना करके ले जाइएगा। सभी फ्रेंड्स पूछेंगे आपने ये modak कैसे बनाए। तो दोस्तों, यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।